आज देखेंगे A plus B whole cube सूत्र का निगमन। तो A plus B whole cube यह तीन बार है तो इसको ए प्लस बी और फिर एक ब्रैकेट में A plus B whole square लिख सकते हैं। यहाँ पर भी, यहाँ पर ए प्लस बी दो बार और फिर यहाँ पर एक बार है, ठीक। तो घात तीन को इस रूप में लिख सकते हैं। फिर अगला ए प्लस बी, अब A plus B whole square इसका फार्मूला होता है A square plus B square plus two A B. अब इस ए का इसमें गुणा करेंगे तो A square plus B square plus two A B, फिर प्लस बी प्लस बी का फिर A square plus B square plus two A B में गुणा करेंगे। उसके बाद ए का ए स्क्वायर में गुणा करेंगे तो दो बार और एक बार तीन बार, फिर प्लस इसके आगे प्लस है और फिर प्लस तो प्लस ही होगा। ए का बी स्क्वायर में गुणा करेंगे तो ए बी स्क्वायर, फिर ए का टू ए बी में गुणा करेंगे तो ए यहाँ पर एक बार और फिर यहाँ पर एक बार, दो बार लिख देंगे। अब ये गुणा तो कर लिए, ए का इस तीनों में गुणा कर लिए, फिर प्लस इस प्लस बी का ए स्क्वायर में गुणा करेंगे तो इसमें गुणा करेंगे तो ए स्क्वायर बी, फिर प्लस बी का बी स्क्वायर में गुणा करेंगे तो घात दो बार और इस पर एक बार, तीन बार, फिर उसके बाद बी का टू ए बी में गुणा करेंगे तो टू ए और बी एक बार और एक बार दो बार लिख दिए। फिर अब ए क्यू और घात तीन वाले को एक साथ लिख देते हैं तो ए क्यू और प्लस बी क्यू, और फिर उसके बाद टू ए स्क्वायर बी और फिर ए स्क्वायर बी, ये दोनों सजाती पद हैं, यानी इसको आपस में जोड़ सकते हैं, टू ए स्क्वायर बी और ए स्क्वायर बी, यानी यह दो बार है और यह एक बार, यानी three A square B plus अब यह ए बी स्क्वायर और टू ए बी स्क्वायर दोनों बच गए, तो ये भी दोनों आपस में सजाती पद हैं, तो हम डायरेक्ट इसको जोड़ लेते हैं, तो दो बार और एक बार यानी तीन बार ए बी स्क्वायर, फिर A cube plus B cube plus, अब इस दोनों तो जोड़ेंगे नहीं क्योंकि सजाती पद नहीं है, यहाँ पर ए स्क्वायर के रूप में है और यहाँ पर नहीं है, यहाँ पर बी अकेले है और यहाँ पर स्क्वायर के रूप में है, तो इस दोनों में कॉमन मिल रहा है, तो तीन भी दोनों मिल रहा है, एक बार ए भी और एक बार बी, तो इसमें से तीन ए बी कॉमन ले लेंगे, तो यहाँ पर एक बार बस ए बचेगा और यहाँ पर बी बचेगा, तो यह फार्मूला सिद्ध होता है। A minus B whole cube फार्मूले का निगमन करना है, तो इसमें ए माइनस बी और ए माइनस बी, इसे घात तीन था तो इसे भी तीन बार लिख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर दो बार और एक बार, कितने बार, तीन बार, तो इसी को A minus B whole cube को हम तीन बार लिख सकते हैं, लेकिन अलग अलग। फिर उसके बाद ए माइनस बी, अब इसका वर्ग करेंगे तो A minus B whole square का फार्मूला होता है A square plus B square minus two A B. फिर ए का, क्योंकि बीच में गुणे का चिन्ह है, कोई चिन्ह नहीं रहता है तो गुणे का, तो इस ए का इस तीनों में गुणा करेंगे, A square plus B square minus two A B minus B, तो फिर इस माइनस बी का A square plus B square minus two A B में गुणा करेंगे, तो ए का ए स्क्वायर में गुणा करेंगे तो दो बार और एक बार तीन बार, फिर प्लस ए का बी स्क्वायर में गुणा करेंगे तो ए बी स्क्वायर, प्लस और माइनस माइनस होता है, तो ए का टू ए बी में गुणा करेंगे तो two A square B, A यहाँ पर एक बार और एक बार दो बार लिख दिए, फिर माइनस माइनस और इसके आगे प्लस छुपा है तो माइनस ही होता है, तो बी का ए में गुणा करेंगे तो ए स्क्वायर बी, माइनस और प्लस माइनस, बी का बी स्क्वायर में गुणा करेंगे तो बी दो बार और एक बार तीन बार, माइनस और माइनस प्लस, तो बी का टू ए बी में गुणा करेंगे तो टू ए बी स्क्वायर, एक बार और एक बार दो बार। फिर जो ज़्यादा घात वाले हैं उसको एक पास लिख लेते हैं, तो ए क्यूब और प्लस यहाँ पर ए क्यू और minus B cube, minus B cube एक पास लिख लेंगे। उसके बाद यहाँ पर देख रहे हैं ये दोनों सजाती पद हैं, यह दोनों, क्योंकि ए स्क्वायर बी इसमें भी ए स्क्वायर बी, ये दोनों सजाती हैं, तो सजाती को आपस में जोड़ लेते हैं, क्योंकि माइनस और माइनस प्लस होता है, तो दो बार और एक बार तो तीन ए स्क्वायर बी, लेकिन दोनों पर माइनस चिन्ह है, तो दोनों पर माइनस चिन्ह है तो माइनस ही लगा देते हैं। या इसमें देखते हैं सबसे बड़ा दो है और दो के आगे माइनस है तो तब पर भी माइनस लगा देंगे। फिर उसके बाद ए बी स्क्वायर और टू ए बी स्क्वायर बच गया, ये भी दोनों आपस में सजाती हैं, तो इस दोनों को भी जोड़ लेते हैं, प्लस और प्लस प्लस ही होता है, तो प्लस एक बार और दो बार, तीन बार ए बी स्क्वायर, फिर A cube minus B cube. अब इस दोनों में कॉमन मिल रहा है, तो कॉमन क्या मिल रहा है, तो माइनस तीन और ए और बी, इस दोनों मिल रहा है, तो इसमें तीन ए बी कॉमन ले लेंगे, तो यहाँ पर बस ए बचेगा और प्लस की जगह माइनस लगाएंगे, क्योंकि अगर ब्रैकेट खोलेंगे तो माइनस और माइनस फिर प्लस आना चाहिए, तो माइनस माइनस प्लस होता है, इसीलिए यहाँ पर माइनस लगाएंगे। और यहाँ पर क्या बच जाता है, तो तीन कॉमन ले लिए, ए भी कॉमन ले लिए और बी तो दो बार है तो एक बार बी बच गया, यह सिद्ध होता है।